दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम भारत के सभी राज्यों एवं उनकी राजधानियों के बारे में बात करेंगे, जो एग्ज़ाम के हिसाब से एक नंबर का वनडे एग्ज़ाम्स में पूछ लिया जाता है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है? आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद है, लेकिन इसको चेंज करने का प्रस्ताव रखा गया है। इसका नाम अमरावती करने का है, लेकिन अभी किया नहीं गया है। अभी वर्तमान में इसका नाम हैदराबाद ही है, बाद में चेंज करके इसको अमरावती कर दिया जाएगा। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? ईटानगर है। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर है। असम की राजधानी क्या है? असम की राजधानी दिसपुर है। बिहार की राजधानी क्या है? बिहार की राजधानी पटना है। छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है? नया रायपुर है। गोवा की राजधानी क्या है? पणजी है। गुजरात की राजधानी क्या है? गांधीनगर है। हरियाणा की राजधानी क्या है? चंडीगढ़ है। हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? शिमला है। झारखंड की राजधानी क्या है? रांची है। कर्नाटक की राजधानी क्या है? बेंगलुरु है। केरल की राजधानी का क्या नाम है? तिरुवनंतपुरम। मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल है। महाराष्ट्र की राजधानी क्या है? महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। मणिपुर की राजधानी क्या है? इम्फाल है। मेघालय की राजधानी क्या है? शिलोंग है। मिजोरम की राजधानी क्या है? आइजोल है। नागालैंड की राजधानी क्या है? कोहिमा है। उड़ीसा की राजधानी क्या है? भुवनेश्वर है। पंजाब की राजधानी क्या है? चंडीगढ़ है। राजस्थान की राजधानी क्या है? जयपुर है। सिक्किम की राजधानी गंगटोक है। तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है। त्रिपुरा की राजधानी अगरतला है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। उत्तराखंड की राजधानी देहरादून है। देहरादून ये विंटर में है और गैरसैंण समर में है, यानी उत्तराखंड की दो राजधानियां हैं।
वेस्ट बंगाल की बात करते हैं। वेस्ट बंगाल की राजधानी कोलकाता है। उसके बाद हम यूटी के बारे में बात करेंगे। यूटी का फुल फॉर्म यूनियन टेरिटरी होता है। चलिए देखते हैं आगे। अंडमान और निकोबार की राजधानी क्या है? तो अंडमान और निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर है। चंडीगढ़ की राजधानी चंडीगढ़ है। दादर नगर हवेली और दमन और दीव की राजधानी दमन है। दिल्ली की राजधानी न्यू दिल्ली ही है। लक्षद्वीप की राजधानी कवारत्ती है। पुदुचेरी, जिसे पौंडीचेरी भी कहते हैं, उसकी क्या है? तो पौंडीचेरी ही है। जम्मू और कश्मीर की राजधानी क्या है? श्रीनगर समर में है और जम्मू विंटर में है। लद्दाख की राजधानी क्या है? लेह है। तो दोस्तों, ये एंड है इस वीडियो का। अगर ये आपको वीडियो पसंद आई है तो कमेंट बॉक्स में बताइए ये वीडियो आपको कैसी लगी। मैं आने वाले दिनों में ऐसे ही बहुत सी वीडियो लेके आता रहूँगा। तो थैंक यू।